हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। इवेल्युएट द फॉलोइंग्स। यहाँ पे कुछ लिमिट्स के हमारे क्वेश्चन दे रखे हैं, इनको हमने इवेल्युएट करना है और इनका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। आई होप आपने इंट्रोडक्शन वीडियो अच्छे से देख ली होगी, कंसेप्ट आपको क्लियर होगा। अब ये क्वेश्चंस करोगे बिल्कुल बारीकी से आपको समझ में आ जाएंगे। अगर इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखी है तो एक बार वो वीडियो जरूर देख लीजिए, प्लेलिस्ट में सबसे पहली वीडियो वही मिलेगी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर क्या दे रखा है। लिमिट x tends to zero और फंक्शन जो दे रखा है हमारा क्या है, x प्लस थ्री दे रखा है। तो यहाँ पे सिंपली हमने करना क्या है, जो लिमिट है हमारी x tends to zero, O x tends to three और फंक्शन है हमारा x प्लस थ्री, इसके अंदर अपनी लिमिट को पुट कर देना है बस। तो यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, x की जगह थ्री पुट करेंगे तो three plus three is equal to क्या आ गया हमारा सिक्स। This is the answer. समझ में आ गया question number first. Next move on करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड के ऊपर। सेकंड देखते हैं, हमें गिवन है limit x tends to pi या फिर x approaches to pi x minus twenty two by seven, ये हमें फंक्शन दे रखा है। यहां पे भी सिंपली हमें करना क्या है, x की वैल्यू पाई पुट कर देनी है। तो यहां पे पुट करेंगे तो पाई यहां पे क्या आ जाएगा हमारे पास, pi minus twenty two by seven. This is the answer. अब यहां पे ये मत करना पाई की वैल्यू अपने पास से ही ट्वेंटी बाई सेवन रख के ट्वेंटी टू बाई सेवन और twenty two by seven minus twenty two by seven equal to zero कर दो। नहीं, हमें तो x की वैल्यू पाई दे रखी है तो हमें x की जगह पाई ही रखना है बस। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थर्ड की स्टेटमेंट देखो क्या है, हमें दे रखा है limit r tends to one, r की वैल्यू जो है वो कहां तक है, वन तक। तो लिमिट r tends to one और फंक्शन जो दे रखा है वो क्या है हमारा, पाई आर स्क्वायर. ठीक है, r की वैल्यू क्या करेंगे यहां पे वन पुट कर देंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा, पाई इंटू वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर क्या होता है वन, वन इंटू पाई क्या हो जाएगा हमारा pi. This is the answer. बिल्कुल सिंपल था क्वेश्चन नंबर थर्ड भी। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें दे रखा है limit x approaches to four और जो फंक्शन है four x plus three upon में x माइनस टू। अब देखो यहां पे पहले हमें ये देखना है कि ये हमारा जो फंक्शन है वो जीरो बाय जीरो फॉर्म तो नहीं है। तो यहां पे x की वैल्यू क्या करते हैं, फोर पुट करते हैं। तो फोर पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर इंटू फोर प्लस में थ्री अपॉन में फोर माइनस टू। सिंप्लीफाई करो इसको, क्या आ गया, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और थ्री क्या आ गया हमारा नाइनटीन, और फोर माइनस टू क्या आ गया टू, तो नाइनटीन बाई टू आ गया, जीरो बाई जीरो फॉर्म तो है ही नहीं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा answer of this question. Clear हो गया क्वेश्चन नंबर फोर भी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के अंदर हमें दे रखा है limit x tends to minus one और फंक्शन दे रखा है x की पावर टेन प्लस में x की पावर फाइव प्लस वन अपॉन में x माइनस वन, ये फंक्शन है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, x की वैल्यू माइनस वन पुट करनी है। तो चलिए देखते हैं क्या आता है। माइनस वन पुट करेंगे तो माइनस वन की पावर टेन प्लस में माइनस वन की पावर फाइव प्लस वन अपॉन में x की जगह माइनस वन माइनस वन। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, माइनस वन की पावर क्या है, इवन पावर है, तो माइनस वन क्या हो जाएगा हमारा, प्लस वन हो गया। यहाँ पे माइनस वन की ओड पावर है तो माइनस वन का माइनस वन ही रहेगा और साथ में क्या है, प्लस का वन अपॉन में माइनस वन और माइनस वन दोनों नेगेटिव है तो ऐड हो जाएंगे, साइन माइनस का रहेगा। माइनस वन और माइनस वन क्या हो गया, माइनस का टू। अब यहाँ पे माइनस वन से प्लस वन कैंसिल, तो क्या बचा हमारा यहाँ पे आंसर जो आ गया माइनस का one by two, this is the answer. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी आपको क्लियर हो गया है, ये इसका सॉल्यूशन आ गया। पहले क्वेश्चन से लेके फिफ्थ क्वेश्चन तक तो आपको कोई भी डाउट नहीं होगा, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन थे, वैल्यू पुट करनी थी, आपने सिंप्लीफाई कर लिया। यहां तक कोई भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स से। Thank you students for watching this video, thanks.